Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में human capital formation को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे। और आज गाइस इस चैप्टर में काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसमें पहला टॉपिक है human capital and economic growth. हम जनरली ये कहते हैं कि ह्यूमन कैपिटल का मतलब आप सबको पता होगा। ह्यूमन कैपिटल का मतलब होता है गाइस एक, एक इंसान के अंदर स्किल, एबिलिटी, नॉलेज, एजुकेशन उसकी ह्यूमन कैपिटल होता है, यानी कि हमारा पढ़ा लिखा होना, किसी चीज़ की समझ और ज्ञान रखना ह्यूमन कैपिटल है, राइट। अब क्या इसका इकोनॉमी से कोई रिलेशन है या इकोनॉमिक ग्रोथ से कोई रिलेशन है? अगर हमारे देश के बंदे जो हैं वो पढ़े लिखे होंगे तो क्या हमारा देश तरक्की करेगा? तो गाइज ये बात तो हम लोग सब खुले में बोल सकते हैं कि हाँ भाई ये तो परफेक्ट चीज़ है कि अगर लोग पढ़े लिखे होंगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ करेगी करेगी, है ना। पढ़े लिखे लोगों से फिजिकल कैपिटल जो होती है यानी कि मशीन्स वगैरह हम अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं अगर हम पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड है, राइट। तो ये बात तो कही जाती है, बट इसका कोई ना प्रूफ नहीं है कि भाई अगर ह्यूमन कैपिटल अच्छी है, पढ़े लिखे लोग हैं, हेल्थ वाइज लोग अच्छे हैं, क्योंकि ह्यूमन कैपिटल सिर्फ एजुकेशन नहीं है गाइस। ह्यूमन कैपिटल का मतलब होता है कि आपका शा-, शारीरिक तौर पर भी ठीक होना, राइट। तो ह्यूमन कैपिटल अगर अच्छी है भी तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, ये कहीं पर डायरेक्ट रिलेशन नहीं पता चलता। क्यों नहीं पता चलता? तो इसमें ये कहा जाता है कि जो भाई एजुकेशन हमारी है वो हम किस में देखते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स, यानी कि 12 साल मैंने पढ़ाई करी, 3 साल कॉलेज किया, 2 साल पोस्ट ग्रेजुएशन करी, ये किया वो किया सब कुछ किया। अब नंबर ऑफ हमने ईयर्स देखे कि कितने साल, लेकिन उससे इकॉनमी ग्रोथ का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं निकल पाता है। हम इसमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं देख रहे हैं, हम सिर्फ समय देख रहे हैं कि हमने पढ़ाई क्या करी है और कितने समय में करी है, बट क्वालिटी ऑफ एजुकेशन हमने नहीं देखा। कितने बच्चे इस साल पास होके निकले और उनसे हमारी इकॉनमी के ग्रोथ में क्या रिलेशन आया, ये तक नहीं पता चल पाता है। तो इसलिए वो कहते हैं कि डायरेक्ट रिलेशन ढूंढ पाना वो बड़ा मुश्किल है। हालांकि हम लोग एक जनरल लेवल पर जब बात करते हैं तो हम ये कहते ही हैं कि भाई देश में बच्चे पढ़े लिखे होंगे, लोग पढ़े लिखे होंगे तो देश तरक्की करेगा, लेकिन डायरेक्ट रिलेशन नहीं पता चलता। सेम वे में गाइस अगर हम हेल्थ की बात करें तो हेल्थ और इकोनॉमिक ग्रोथ का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं निकलता, लेकिन हम कहते हैं भाई अगर हम शारीरिक तौर पर ठीक है, स्वस्थ है, तभी हम काम कर पा रहे हैं ना, तो इकोनॉमिक ग्रोथ तभी कर पा रही है। लेकिन वो कहते हैं कि इसका भी कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, यानी कि कॉज एंड इफेक्ट नहीं है कि ये अच्छा है तो ये अच्छा है। तो इसके पीछे का कारण हम डायरेक्टली पता नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हेल्थ जो है वो हम मॉनेटरी टर्म्स में देखते हैं कि भैया कितना पैसा हमने अपनी हेल्थ पे खर्चा, अब उसका कहीं पर भी इकोनॉमिक ग्रोथ से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं पता चल पाता है, ठीक है। लेकिन हम जनरल तौर पर तो ये जानते ही हैं कि इकोनॉमी तभी बढ़ती है गाइस जब वहाँ के लोग पढ़े लिखे होते हैं, स्वस्थ होते हैं, दिमागी तौर पर स्वस्थ होते हैं, राइट।
इसके बाद गाइस बात करते हैं हम लोग इम्पोर्टेंस क्या है या फिर रोल क्या है human capital formation का। एक देश में लोग जितने अच्छे स्किल डेवलप, पढ़े लिखे होंगे, एजुकेटेड होंगे, स्किलफुल होंगे, काम को जानने वाले होंगे, तो उससे देश में क्या भला होने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए हमारे देश की जनता का पढ़ा लिखा होना, पढ़ा लिखा होना या स्किलफुल होना। स्किलफुल का मतलब पढ़ा लिखा नहीं होता गाइस, स्किलफुल का मतलब होता है किसी चीज़ की नॉलेज रखना। प्लम्बर जो होते हैं या वो होते हैं आपके टेक्नीशियंस होते हैं, इलेक्ट्रीशियंस होते हैं, तो ये पढ़े लिखे अगर नहीं भी होते, इट डजेंट मीन कि ये स्किलफुल नहीं है। स्किलफुल होते हैं, उनमें एक नॉलेज होती है जो शायद हम लोगों में नहीं होती, राइट। तो हमें ह्यूमन कैपिटल एजुकेशन भी होती है, स्किल भी होता है, नॉलेज भी होती है, एबिलिटी भी होती है। अब जो मजदूर बंदा दस ईंट रख के पूरे दिन में दस बार चक्कर काट लेता है, हम लोग नहीं काट सकते, ठीक है। तो उनमें जो ताकत है वो हम में नहीं है, राइट। तो लेकिन एक देश में गाइस ह्यूमन कैपिटल अच्छी होना, स्वस्थ होना, पढ़ी लिखी होना, एबिलिटी होना, स्किल होना क्यों ज़रूरी है? तो पहला guys effective use of physical capital. अगर हमारे पास अच्छी बड़ी बड़ी मशीन्स हैं तो उन्हें यूज़ करने के लिए पढ़े लिखे बंदे भी होने चाहिए, नहीं तो ये मशीन्स प्रॉपरली यूज़ नहीं हो पाएगी, राइट। तो क्योंकि हमें अपने फिजिकल कैपिटल पर अगर हम लोग दस दस लाख रुपए, पचास लाख रुपए मशीन्स पर खर्च करके ला रहे हैं, तो उसे यूज़ करने के लिए भी पढ़े लिखे बंदे लाने चाहिए जो उन्हें प्रॉपर तरीके से यूज़ कर पाएँ। तो इसलिए कहते हैं कि हमारा ह्यूमन कैपिटल अगर स्किलफुल होगा, एबिलिटी वाला होगा, नॉलेजेबल होगा, तो वो इनको बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर लेगा। और एक बंदा है जिसको कुछ पता ही नहीं है, खड़ा कर दिया और मशीन फूक दी उसने, और पैसा लगाना पड़ जाएगा, तो वो नुकसान दे जाता है। उसके बाद होता है guys second, higher productivity and production. Same इसी का वो पार्ट है गाइस। अगर हमारे यहाँ पर हमारे जो जनता है, हमारे यहाँ की जो ह्यूमन कैपिटल है बेसिकली, अगर वो अच्छी है, पढ़ी लिखी है, और अगर ह्यूमन कैपिटल फॉर्म हो रही है, हम देश में पढ़े लिखे लोग ज़्यादा बन रहे हैं, तो of course production and productivity दोनों ही बढ़ेगी, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को पता है फिजिकल कैपिटल अगर अच्छी है तो भी हम प्रॉपर उसे यूज़ कर सकते हैं और प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, तो दोनों पॉइंट का एक ही मतलब निकलता है। थर्ड है guys invention, innovation and technological improvement. ये तभी पॉसिबल हो पाता है जब हमारे ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होती रहती है देश में प्रॉपर वे में, लोग पढ़े लिखे होते हैं, स्किलफुल होते हैं, एबिलिटी होती है उनमें, तो वहाँ पर इन्वेंशंस भी होंगी। इन्वेंशंस होते हैं किसी नई चीज़ को उजागर कर देना, ठीक है। इनोवेशन होता है उसी नई चीज़ में कुछ और नया कर देना, तो दोनों में डिफरेंस होता है गाइस। इन्वेंशन कुछ नई चीज़ उजागर कर देना, लेकिन इनोवेशन होता है गाइस उसी नई चीज़ में कुछ और नया कर देना। पहले इतनी लंबी हमारी एलईडी आती थी, अब छोटे छोटे उसमें आने लग गए, दैट इज इनोवेशन। मतलब आपका इन्वेंशन पहले ही हो रखा था, उसमें आपने कुछ नया किया।
टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट। अब एक देश की ह्यूमन कैपिटल जो होती है वो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है गाइज, क्योंकि अगर उनमें स्किल एबिलिटी होगी तो वो ये कामों को करने से ना तो डरेगी ना पीछे हटेगी, क्योंकि वो रिस्क लेने की एबिलिटी रखेंगे कि भाई अब कुछ नया करना है, क्योंकि नॉलेज है, क्योंकि स्किल है उनके पास। Fourth guys, modernisation of attitude, इसे हम कैसे भूल सकते हैं। अगर एक देश में, हमारे देश में देख लो, लोग पढ़े लिखे हो रहे हैं तो ऐसा एटीट्यूड आ गया, ऐसे मॉडर्न एटीट्यूड हो गए हैं कि भाई ज़मीन पर पैर ही नहीं रखे जा रहे, राइट है ना। यानी कि अब तो हम बात भी इंग्लिश में करेंगे और चलेंगे भी इंग्लिश ही तरीके से, कपड़े भी इंग्लिश वाले ही पहनेंगे, साड़ी तो हमें अच्छी नहीं लगती, बट ऐसा नहीं है गाइस, साड़ी की एक अलग ही इंपॉर्टेंस होती है और अपने देश की भी। बट मॉडर्नाइजेशन का एटीट्यूड का मतलब यहाँ पर क्या है? मॉडर्नाइजेशन ऑफ एटीट्यूड का मतलब होता है गाइस सोच को चेंज करना, मॉडर्न एटीट्यूड लेके आना, मतलब सोच को कि जो अभी तक हमारी सोच थी कि भाई औरतें घर में रहेंगी तो वो सोच नहीं होनी चाहिए, सबको बराबर का दर्जा मिले, बाहर निकले, नाइट शिफ्ट करते हैं आज के टाइम में सारे लोग, that is the modernisation of attitude. हमें अपने लिविंग स्टैंडर्ड पर काम करने की ज़रूरत है कि हमें कैसे रहना है, कैसे खाना खाना है, कैसे पहनना ओढ़ना है, उस पर उसे मॉडर्नाइजेशन ऑफ एटीट्यूड कहते हैं। तो अगर लोग पढ़े लिखे होंगे तो ये ज़रूर अडॉप्ट करते हैं, राइट। उसके बाद इंक्रीज लाइफ एक्सपेक्टेंसी, यानी कि हमारे जीने की जो एक्सपेक्टेंसी है, इच्छा, इच्छा तो नहीं कहते, जो अनुमान हम लगाते हैं वो बढ़ जाती है। बिल्कुल, क्यों? क्योंकि अब हम अगर पढ़े लिखे हैं, कमा रहे हैं, या नहीं भी पढ़े लिखे, स्किलफुल है और कमा रहे हैं, मेन क्या है कमाना, कमा रहे हैं, पैसा आ रहा है, तो आप अपनी हेल्थ पर भी खर्च करते हो, न्यूट्रिशनल फूड भी लेते हो, आपके जो बेसिक फूड की नेसेसिटी वो पूरी हो पाती है, जिसकी वजह से लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है गाइस, बढ़ पाती है। नेक्स्ट है guys improve quality of life. Of course अगर आपके पास हाथ में पैसा है तो क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसे नहीं अच्छी होगी, और हाथ में पैसा कैसे आएगा? या तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, स्किलफुल हो, या फिर आप एजुकेशन से कुछ कमा रहे हो, यानी कि आप जॉब कर रहे हो, पढ़ाई लिखाई करी है, कुछ काम कर रहे हो तो आप कमा रहे हो। तो जब आप देश में इनकम होती है, लोगों की इनकम होती है, तो उनका quality of life automatically change हो जाता है गाइस। बैठने का तरीका बदल जाता है, खाने का तरीका, पहले जो एक होता है कि कम कम में गुजारा करना है, वो चीज़ एकदम बदल जाती है। तो एक क्वालिटी ऑफ लाइफ हम लोगों को मिल पाती है। उसके बाद है गाइस जो इन्होंने नेक्स्ट लास्ट में दिया है, मेरे ख्याल से पहला देना चाहिए था, कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ, यानी कि पॉपुलेशन ग्रोथ में कमी आएगी अगर हमारे देश की जनसंख्या ह्यूमन कैपिटल फॉर्म अच्छी होगी, यानी कि पढ़े लिखे लोग होंगे तो थोड़ी जनसंख्या वृद्धि में कमी आनी चाहिए, बिल्कुल आनी चाहिए। अभी मैंने हाल ही में फेसबुक पर एक वो देखा था इंटरव्यू, जिसमें एक आंटी कहती है कि उनके 18 बच्चे हैं, तो 18 बच्चे अगर एक इंसान के होंगे तो कैसे घर चलेगा, कैसे उनकी नीड्स पूरी होंगी। यानी कि उन्होंने अपने 18 बच्चों के लिए वो अपनी किस्मत को छोड़ दिया कि वो जब कमाएंगे कुछ करेंगे, क्योंकि आप 18 बच्चों के लिए या तो फिर आपके पास इतना पीछे पैसा होना चाहिए कि उनको एक अच्छा फ्यूचर दे सको। तो लाइक uh, इस पर तो काम करने की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है पॉपुलेशन ग्रोथ पे, तभी कुछ अच्छा भला हमारे देश का और हो सकता है। तो कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है गाइस। एंड uh, ये सारी चीज़ें गाइस इसलिए ज़रूरी है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्म इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सारी चीज़ें पढ़े लिखे होने की वजह से, आप में एबिलिटी होने की वजह से, आप में स्किलफुल होने की वजह से सब चीज़ें तभी संभव हो पाएंगी। यानी कि अगर आप अपने देश की चीज़ों को अच्छा करना चाहते हो, अपने लाइफ की क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करना चाहते हो, मॉडर्नाइजेशन एटीट्यूड लाना चाहते हो, और ये तो सरकारी तौर पर है कि प्रोडक्शन बढ़े, ये सब बढ़े, तो हमें नॉर्मल वे में पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी है, अपने में नॉलेज लेके आनी बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग गाइस जो कि अभी आप लोगों की एज है, इस पर वर्क करो, आने वाला फ्यूचर आप लोगों के हाथ में है, तो ज़रूर वर्क करो और सक्सेस मिले आप सबको। सो गाइस नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।